जय माता दी। आप सभी धनु राशि के जितने भी जातक हैं, आप सभी को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। 2021 का राशिफल हम धनु राशि वालों के लिए बताने जा रहे हैं। इस वीडियो में अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको हर मामले में बताएंगे कि कैसा आपका व्यवसाय रहेगा, कैसी जॉब रहेगी, कैसा आपका रिश्तों के संबंध में ये साल रहने वाला है, साथ ही साथ क्या उपाय करेंगे तो ये साल बेस्ट बन जाएगा। तो इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साल 2021 धनु राशि वाले जातकों के लिए बड़ा ही उतार चढ़ाव वाला साल बोला जा सकता है। इस साल कुछ क्षेत्रों में जो परिणाम आपको प्राप्त होंगे वह आपकी आशाओं के विपरीत प्राप्त होने वाले हैं। आपकी अपेक्षाएं लोगों से पूरी नहीं हो पाएंगी और यह देख करके आपको काफ़ी दुख होगा। यदि आप लोगों से अधिक अपेक्षाएं करना छोड़ दें तो यह बात आपके लिए अधिक बेहतर साबित होगी। यानी कि उम्मीदें आप लोगों से न रखें, एक्सपेक्टेशंस न रखें। अपेक्षाएं व्यक्ति को दुख देती हुई नजर आती हैं। धनु राशि का वार्षिक फल हम आपको बता रहे हैं। 2021 में आपको भाग्य का साथ मिलता हुआ नजर आने वाला है। भाग्य की तरफ से आपको दुखी नहीं रहना पड़ेगा, लेकिन अकेले भाग्य के हवाले बैठ करके आपके काम सफल होते हुए नजर नहीं आने वाले हैं। भाग्य को छोड़ करके आपको अपने कर्मों के ऊपर विश्वास करना होगा और कर्म करना शुरू करना होगा। ऐसे जातक जिनका पिछला साल काफ़ी खराब गया है और वह किस्मत के ऊपर निर्भर रहते हुए नजर आए हैं, तो उनको हम सलाह देते हैं कि आप अपने किस्मत के लिए न रोएं, बल्कि अपने कर्मों को सही करना शुरू कर दें। कर्म के आधार पर आपको अच्छे फल प्राप्त होना शुरू हो जाएंगे। यह साल जो है आपके लिए उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है, तो इसलिए आपको एक्स्ट्रा मेहनत भी करनी होगी इस साल को बेहतर बनाने के लिए। बात कर लेते हैं ओवरव्यू कैसा रहने वाला है। तो आपको साल की शुरुआत में जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने में अच्छे परिणाम प्राप्त नहीं होने वाले हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको साल की शुरुआत में ही निराश होना पड़ेगा। जी हाँ, साल जैसे जैसे आगे बढ़ेगा तो उसके बाद मई के बाद जब सूर्य और बृहस्पति अपने सर्वोच्च पराकाष्ठा के स्तर पर होंगे और आपकी कुंडली में सुख और धन के क्षेत्र में विराजमान होंगे, तब समय आपके लिए अच्छे परिणाम देता हुआ नजर आने वाला है। आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलती हुई नजर आएगी। भाग्य स्थान में 2021 के अंदर जब सूर्य, बुध, गुरु और शनि की युति बनाते हुए नजर आएंगे तो यह आपके भाग्य वृद्धि के संकेत होंगे। धनु वार्षिक राशिफल 2021 के अनुसार इस समय में आपको व्यवसाय में लाभ प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। तो वहीं पर दूसरी तरफ जो लोग नौकरी करते हैं उनको भी पदोन्नति में वृद्धि होती हुई दिखने वाली है। स्वास्थ्य से लेकर के पैसों के लाभ तक सभी क्षेत्रों में आपको फायदा पहुंचता हुआ नजर आने वाला है। साल 2021 में ऐसा समय मई के बाद का समय बोला जा सकता है आपके लिए। मई से अक्टूबर नवंबर के बीच का समय आपके लिए अति शुभ रहने वाला है। इस समय आपको भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। साथ ही साथ अष्टम भाव में विराजित मंगल भी आपको पूरी तरह से लाभान्वित करते हुए नजर आने वाले हैं। इस समय में आपको स्वास्थ्य में कोई बहुत बड़ी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। साथ ही साथ जो जातक सोने से जुड़ा हुआ कारोबार करते हैं उनके लिए तो यह समय अति उत्तम बोला जा सकता है। मंगल की कृपा से जो जातक खेल के क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए भी इस जगह पर सफलता प्राप्त होती हुई नजर आएगी। ऐसे जातक जो कि कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं और फिल्म के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, ऐसे जातकों को भी मंगल की कृपा से लाभ प्राप्त होता हुआ नजर आने वाला है। धनु राशि वाले जातकों के स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य साल की शुरुआत में खराब होता हुआ नजर आ सकता है। साल का शुरुआती भाग स्वास्थ्य के लिहाज से आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं बोला जाएगा। इस समय में आपको बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर थोड़ी भी लापरवाही की है आप तो गले से जुड़ी हुई बीमारियां या फिर पेट से जुड़ी हुई बीमारियां आपको परेशान करती हुई नजर आ सकती हैं। साल का शुरुआती समय आपके लिए अस्पताल के चक्कर लेकर के आ सकता है। थोड़ी भी असावधानी रखा आपने तो यह समय आपको परिवार के साथ बिताना चाहिए और धैर्य के साथ इस समय में काम करना चाहिए आपको, ये आपके लिए उचित होगा। फाइनेंशियल कंडीशन की बात करें तो इस साल आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ना तो बहुत अधिक नीचे गिरती हुई नजर आएगी और ना ही ऐसा है कि आप बहुत तेजी से ऊपर चढ़ पाएंगे। आपकी आर्थिक वृद्धि इस साल सामान्य स्तर की बोली जा सकती है। आपको जितने धन की आवश्यकता रहेगी वह धन आपको कम से कम मिलता हुआ नजर आ रहा है। ऐसा नहीं है कि धन की बहुत बड़ी दिक्कत या किल्लत आपको होने वाली है। धनु राशि वालों के लिए परिवार की तरफ से पूरा पूरा साथ मिलता हुआ नजर आने वाला है। 2021 में शनि जम करके राशि में इस साल की शुरुआत में प्रवेश करेंगे, तब यह परिवर्तन आपके लिए स्वास्थ्य के लिहाज से काफ़ी अच्छा फलदायी बोला जा सकता है। आपके स्वास्थ्य से जुड़ी हुई जो भी समस्याएं पिछले कुछ समय से रही होंगी वह धीरे धीरे खत्म होती हुई नजर आएंगी। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के लिए इस बार शुक्र उच्च स्तर का बन करके बैठा हुआ है, जिसकी वजह से दाम्पत्य जीवन काफ़ी अच्छा गुजरता हुआ नजर आएगा। पति पत्नी में बनती हुई नजर आएगी और आप दोनों भविष्य के लिए सुनहरे सपने बुनते हुए दिखने वाले हैं। प्रेम संबंधों के लिए यह साल कष्टकारी साबित हो सकता है। पुराने रिश्ते खत्म होते हुए दिख सकते हैं, तो वहीं पर जो लोग पिछले काफ़ी समय से अकेले हैं उनको भी इंतजार करना पड़ सकता है। संतान के लिहाज से साल 2021 आपके लिए सही गुजरता हुआ नजर आएगा। आपकी संतान आपका नाम रोशन करती हुई नजर आएंगी। वहीं पर पढ़ाई के क्षेत्र में आपके बच्चे उच्च कोटि का प्रदर्शन करते हुए दिखने वाले हैं। समाज में आपके बच्चे आपको मान सम्मान प्रदान कराते हुए दिखेंगे और यह देख करके आपको अपने ऊपर या अपनी औलाद के ऊपर घमंड बिल्कुल नहीं करना है, बल्कि इसके लिए ईश्वर को यदि आप धन्यवाद देंगे तो ज़्यादा बेहतर साबित होगा। कुल मिलाकर के 2021 को देखें तो वित्त के लिहाज से साल 2021 काफ़ी अच्छा गुजरता हुआ नजर आएगा। फाइनेंशियल स्तर की बात करें तो ये आपके लिए सही कहा जाएगा। नौकरी पेशा वाले लोगों को नई नौकरी मिलने के भी पूरे पूरे चांस नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ जो लोग स्टार्टअप कर रहे हैं तो स्टार्टअप करने वाले लोगों को भी इस बार फंडिंग प्राप्त होती हुई नजर आएगी। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि यदि आप अपने काम से दिल चुराएंगे और आलस करेंगे तब उस स्थिति में निश्चित रूप से आपको लाभ नहीं होगा। आपको अपनी मेहनत को और बढ़ाना होगा। तो कुल मिलाकर के अगर धनु राशि वालों के राशिफल की बात करें 2021 के लिए तो बहुत बेहतर जाने वाला है ये साल आपके लिए। हाँ, लेकिन आपको मुश्किलों का भी वहीं पर सामना करना पड़ सकता है अगर आपने थोड़ी भी लापरवाही बरती, चाहे जिस भी क्षेत्र में। तो, तो अगर आप स्वास्थ्य को बेहतर करना चाहते हैं तो आप सुबह सुबह स्नान ध्यान करके हनुमान जी के चालीसा का पाठ कीजिए और सूर्यदेव को जल दीजिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। पूरे साल के लिए नाम, प्रसिद्धि, सफलता देने वाला रहेगा और साथ ही साथ जो भी मुश्किलें हैं, रोग दुख हैं, उनको हरने वाला रहेगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी। आप सभी जो धनु राशि के जातक हों, हमारे दिल से शुभकामना है कि बहुत ही अच्छे से ये साल गुजारें और नाम तरक्की करें। फिलहाल आप सभी वीडियो को कमेंट जरूर करें, लाइक जरूर करें, मुझे खुशी मिलती है। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL channel के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से कमेंट में जरूर लिखें जय माता दी।